हम दो देखते हैं लौप की ऑफदिक साबुन किसरी करते है तो दिखे। साबुनम्यीं के लिक्तिस्ट्सक्म इस आप समझते हैं कि साफ़क विवाखालिः भी पहले यही समझ लेते हैं उच कारवाकस लिख अमल होता के है तो इस तेल को ले निजिए गरम करके तेल को ले लेते हैं उसमें या तो sodium का powder डाल दिए या तो भी potassium का powder डाल के उसको mix कर दिए हो साबून तेयार हो जेगा उसमें एक्टो साचा में डाल दिए चौक और अलग अलग साबून का अलग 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 डिया ही होता है तो यही basic basic चील यही होती है साबून के उच्छ carboxylik हम लोग के sodium या potassium यह हो सकता है उच्छ वसी हम्लों के sodium या potassium दोनों में से कोई ही ला ते यह हमलों sodium का परियोंकरते हैं या हमलों potassium का पड़ियोंकरते दीई अगर हमनों sodium घृट करेंगे तो उसमें हमलों इन्हों इन120 अलग तालां लिग्ज़िए कोटाइसियुम क dB करेंगे 10th foundation के ओ इसका पीछ वैंड अस्णान कनेशार नहाने नहाने में अंडों करते हैं दोनों में से क्वोष्ण कि पुजै का literature की में किसलिए होता है अब साइड़यो कर लो नॉर्मल फॉर्मूला सब्चाहिं घ्रं का होता र इसका अगर परियोग करें में तुसे टाइम पामेटी अगर C17, A33, C00 का परियोग करेंगे तुसे कहते हैं लोग इस्टरेट तो यह तीन अलग अलग होगा अब यहां पर हम यहां तो सोडियम रखेंगे अगर हमको नहाने वाला साथ नुदाना है तो यहां पर हमको क्या रखेंगे पोटेसियम अगर कपड़ा धोने बाला बनाना तो महां लोग रखते हैं सोडियम का परियोग करते हैं तो आज सी डवल ओने यह इसका फ़ादूला होता है और नहीं तो अगर यहीं क्यों रखना होगा तो अगर इसमें से किसी एक की बहर उठाके आर की जड़ेफ लोग रख देते हैं तो साबून होगा है साबून में नमक मिलाना जरूरी होता है क्योंकि साबून में नमक जो होता है वो साबून को गलाता है वही घुले में सवायक होता है अगर नमक की महत्रा कम रहेगी तो जड़ी साबून घिसेगा इने अब आगे समस्ते साबून में नमी कितनी होनी चाहिए किसी भी साबून में 10% नमी खत कर अब क्या करता है, अब रेजीन क्या करता है, तो रेजीन सा़ँ में जHYाग उत्पन करता है, यह पुछता है, माईसेल के बार में साभोर जंचाम ुदी बिलाती है, यह बश्च魔ight करता है .. ज्यत्यर्द पीछ साभोर, जल्द साभोर.. मैं बवली खत गाती है.. जाग अच्छा देते हैं सब क्योंकि उसमें रिजीन की मात्रा जादे रहती है अब मल यह जाग बनाए और जाग तुरब सुख गया तो अब तो दिकर्द जाएगा तो उस जाग बने हुए जाग को सुखने नहीं देना चाहिए जल्दी नहीं सुखने चाहिए तो उसके कंट्रोल करता है गिलसराल गिलसराल क्या करता है बने हुए जाग को सुखने नहीं देता है गिलसराल की मात्रा जादे रहेगा तो जाग जल्दी सुखेगा नहीं और साथ ही साथ साबुन पारदर्सी होने लगता है जैसे आप पियर्स साबून देखे होंगे, वो पारदरसी रहता है, उसमें गिलसराल की मात्रा जादे रहती है, तो साबून को वो पारदरसी बना देता है, बाकी साबून में अलग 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 के साबून हो सकते हैं, कभी कोई लाल साबून होता है, सबान को सीचों, तो पीला, कोई सफेध, कोई हाला अलरा अलरलर टाइप के सबान होता है, लेकिन एक चीजस दिख्या होरा है, शाख साभुन का ज़ाग धाल होता है तर अन् vitale का जी दो मैं सकरे की सब्सक्राइग, सब्सपीय की टिखिए तर एक सिर्णा जो होता है वो उसे कहता है हाइड्रो फोबिक, आप समझते हैं हाइड्रो फोबिक का मतलग का मतलग का पानी से डर लगता है, फोबिक मतलग का डर लगता है, तो यह वाला हिस्सा पानी से टच्छिन में नहीं रहता है, यह डर्स्ट के टच्छिन में रहता है, त तो एक सिर्या पानी से चिपक जाता है और जब हम लोग कपड़े को रगड़ते हैं तो ज्ञाग बनने लगता है और उसी ज्ञाग में एक होता है हाइड्रोफोबिक और एक होता हाइड्रोफिनिक एक धूल को पकड़े एक साभू एक पानी को पकड़े और जब हम लोग खं अगर इस से परावर्तम जो हो जाता है अगर इस जाग पर प्रकास पड़ा और सारा प्रकास एक ही दिशा में परावर्तित हो गया तो उसका रण आपको पताएगी कोई भी वस्तू का रण किस पर निर्वड करता है जिस रंगों परावर्तित करतिए कोई वस्तू सफेध कभ दिखे गहाँ जब वसारे रंगों को परावर्तित करता तो जो जाग बना है अगर और एक ही दिशा में सारे रंगों को परावर्तित कर देता है जिस का रहावज झासा डिकता idée..साल मा लेकिन साबून का पुलन- किसी के वीरण का हो हरा लाल पीला किसी वीरण का साबुन हो उसका जहाग जो दिखेगा हमेसा समय दिखेगा है क्योंकि वह सभी चीज़ों को परावर्ती कर देता है साबून की एक खराबी भी होती है, क्या खराबी होती है कि साबून कठोर जल के साथ जाग नहीं दे पाता है, तो कठोर जल के साथ जाग नहीं दे पाता है, तो इसका यहां पे तो एक टो बांडेशन हो लग गया, अब हम जानते हैं, आपको जस्टी से पहले एक शेक्टर प साबून नहीं कर पाई सुन ही तर वहाँ काम आता है डिटर्जेंट तर सट आ कोहा सकत mówन से अच्छा on डिटर्जेंट को अमनों आप मार जब करते हैं वहाँ काम आता है डिटर्जेंट या ती को jet मिफ्रोगे लिए गया थी चोड़न को सके तो हम लोग सिर्फ के बारे में समझ जाते हैं मैं इसको स्थीन साथ के बारे में लुटवते हैं ज़िछ आप मा नम्हाजर के बारे में समझते है जो जिसे हम नॉर्णल भासा में सर्फ कहनते हैं ये कपड़े को जाने अच्छा दिोता है, कम जल में कठोरता रहती है ता, ऑन कर विछ में पानी आधक रॉन पाणी है कपड़े दिनने वाला कठोर ही ही रहता है, अब ये किसे बनता है बएक ये बनता है उच्चतर Alkyne Sulphonic या फिर Alkyl Hydrogen Sulphate का Ash- sitten-la LINKE, होता है यह इसमें बनाए जाता है इसका फर्मुला देखेगा C18H29 NaO3S यह इसका फर्मुला हो गया पर डिटर्जेंट को साबून से अच्छा माना जाता है अपसे एक पूछाता है आप साबून और डिटर्जेंट में अंतर समझ गया हुए चलिए नेक्स्ट अब लोग अब यह वीडियो को सब्सक्राइब